लाइफ में अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं बिना गोल का, बिना टारगेट का, तो वहां पे थोड़ा सा डिस्ट्रक्शन होती है, क्योंकि आपके पास टाइम कितना, टाइम में कितना बनाना है, आपका क्या सेट ऑफ गोल है, क्या डायरेक्शन है, वो डिसाइड करना सबसे प्राइमरी मोटिव होना चाहिए किसी भी इन्वेस्टर्स के लिए कि आप जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वो आपका टारगेट क्या है, कितने साल में क्या टारगेट है, कितना पैसा बनाना चाहते हैं, उसके हिसाब से आप एस I P करते हैं, लमसम करते हैं, या बाकी अदर भी जो आप प्लान करना चाहते हैं उस, ओके उसके अकॉर्डिंग आप करते हैं। आज हम बात करेंगे उसी टॉपिक के अंदर कि अगर आप मान लीजिए जो भी बंदे हैं, चाहे दस साल के अंदर, बीस साल के अंदर, पंद्रह साल के अंदर, उनका एक टारगेट गोल है, अलग अलग टारगेट गोल पे हम बात करेंगे, अलग अलग टारगेट अलग अलग लोगों के लिए लेंगे। आज हम अभी टॉपिक लिया है कि मान लीजिए कि दस साल में पचास लाख चाहिए तो कितना एस I P करना होगा, कौन से ऐसे बेस्ट म्यूचुअल फंड हैं, उनकी पोर्टफोलियो क्या होगी, कितना पैसा हर म्यूचुअल फंड स्कीम के अंदर आपको डालना होगा ताकि आप लंबे समय तक इसको बदलने की जरूरत ना हो, पोर्टफोलियो चेंज करने की जरूरत ना हो, एडिशनल करने की जरूरत ना हो। आपने लगा दिया तो चलेगा लंबे समय तक, इसमें आपको कोई भी अलग से कुछ छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। तो आज के टॉपिक में यही पे हम लोग डिटेल्स में बात करने वाले हैं। एक इंफॉर्मेटिव वीडियोस होने वाली है, बहुत कमाल का वीडियो होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक बिल्कुल बने रहिएगा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर राम पांडे, स्वागत है आप सबका मेरे एक नए वीडियो में, बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियोस। और वंस अगेन जैसे कि हम लोग नॉर्मल बोलते आ रहे हैं कि भाई आ, पहली बार आए तो जरूर लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दें। <laughs> आ, वैसे ही इसमें जो मेन जो हमारा टारगेट है, जैसे मान लीजिए कि आप दस साल के लिए टारगेट ले रहे हो, कोई भी दस साल के लिए टारगेट है, बारह साल के टारगेट है। देखिए सिंपल ये है कि जितना टाइम कम देंगे आप मार्केट को, उतना ही आपको अधिक अमाउंट का एस I P करना होगा। और जिनके पास अलग अलग मैं देखूंगा दस साल पंद्रह साल कि आप एस I P कितना कम कर सकते हो, कितने साल में पचास लाख का टारगेट आप पूरा कर सकते हैं, छोटा से छोटा अमाउंट आप एस I P करके भी। नॉर्मल हमने जो म्यूचुअल फंड्स लिए हैं आ, उन म्यूचुअल फंड्स के बारे में हम बात करेंगे, डिटेल्स में बात करेंगे और उनका लगभग हम देखेंगे कि भाई जो अभी हम देखें जो फंड्स लिए उसके बारे में और भी बात करेंगे और देखेंगे कि इन सब में कितना पैसा लगाना चाहिए आपको। तो एक्चुअल में अगर हम इस पे फोकस करें तो आप देखेंगे कि लगभग ओवरऑल रिटर्न्स इसके मोर देन ट्वेंटी परसेंट ऊपर दिख रहे हैं आपको हर बार।
हर बार आप देखेंगे तो ट्वेंटी परसेंट के ऊपर दिखेंगे, लेकिन हम लोग मान के चलते हैं, मान लो कि अठारह परसेंट का रिटर्न्स बना के दे रहा है, एटीन परसेंट रिटर्न्स बना के दे रहा है। अभी इन सारे म्यूचुअल फंड्स के डिटेल्स बात करेंगे, और भी डिटेल्स हैं, और हम लोग डिसाइड करें इन पांचों में से कितना कितना पैसा आपको लगाना चाहिए। आ, लेकिन उससे पहले हम कुछ डिटेल्स में अभी बात करेंगे कि क्या कितना पैसा होना चाहिए सर, आपका टारगेट गोल क्या है, उसके हिसाब से आप कितना पैसा बनाएंगे, कितना पैसा लगाएंगे जिसे ये आपका गोल फुलफिल होगा। थोड़ा स्क्रीन पे चलते हैं। स्क्रीन देखिए, मैं यहाँ पे आऊँ, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि टारगेट अमाउंट जो है हमारा वो है हमारा कितना सर, टारगेट जो अमाउंट हमारा लग रहा है वो है हमारा पचास, यहाँ पे हमने लिया है पचास लाख का टारगेट अमाउंट है। आप देख रहे हो यहाँ पे, इनको चेंज करते हैं सर। अब पचास लाख का टारगेट अमाउंट है और दस साल आपका एज, दस साल तक आप करना चाहते हैं तो आ, आपका अभी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है और एस्टिमेटेड मान लीजिए कि अठारह परसेंट रिटर्न्स दे रहा है, तो अठारह परसेंट रिटर्न्स अगर दे रहा है तो दस साल में लगभग आपको फोर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड का, लगभग चौदह हजार आठ सौ सत्तर रुपए का मंथली इंस्टॉलमेंट करना होगा। लेकिन इसमें कंडीशन है कि मान लीजिए कि बीस परसेंट दे देगा ये ये बीस परसेंट का रिटर्न्स दे दे और बीस परसेंट रिटर्न्स अगर मान लीजिए दे दे तो आपको तेरह हजार करना पड़ेगा। अगर आप नंबर ऑफ ईयर्स बढ़ाते हैं, मान लीजिए कि ये सत्रह परसेंट रिटर्न्स दे रहा है, सत्रह परसेंट रिटर्न्स दे रहा है आपकी एक्चुअल एवरेज रिटर्न्स, <clears throat> लेकिन आप नंबर ऑफ ईयर्स बढ़ा दे रहे हैं, सत्रह परसेंट देते हैं तो आपको पंद्रह हजार आठ सौ इकहत्तर का इकतालीस रुपए का आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा पर मंथ। बहुत सारे हमारे ऐसे व्यूअर्स हैं, कहेंगे भैया मिडिल क्लास के पास पंद्रह हजार कहाँ से आएगा पर महीना एस I P करने के। एक्चुअल है, बेसिक है भाई, आपको करना ही है तो आ, भाई इतना पैसा तो नहीं लगा सकता कोई, और जो पच्चीस हजार तीस हजार कमा रहा है फिफ्टी परसेंट तो नहीं कर सकता इन्वेस्टमेंट ना, बाकी तो उसके एक्सपेंसेस हैं। तो अगर मान लीजिए आप क्या कर रहे हो कि एटीन परसेंट एवरेज मानते हैं कि एटीन परसेंट आपका दे रहा है, और तो आप नंबर ऑफ ईयर्स बढ़ाइए, जैसे कि आप पंद्रह साल के लिए अगर करना चाहते हैं तो पंद्रह साल के लिए अगर करेंगे, देखिए आपका जो एस I P amount हो गया वो हो गया पांच हजार। सिंपल समझिए, क्रोनोलॉजी को समझिए, कंपाउंडिंग को समझिए। आपका अमाउंट पचास लाख बनेगा सर, लेकिन पंद्रह साल टाइम देना होगा और एस I P amount आपको करना होगा। जिनको लगता है कि सर मैं दो साल और बढ़ा सकता हूँ, सत्रह साल कर सकता हूँ, तो आप सत्रह साल जब करेंगे तो आपका अमाउंट जो होगा ना सर कितना हो जाएगा, तीन हजार सात सौ, लेकिन चार हजार की एस I P करनी होगी, इतना तो आराम से कर सकते हैं। तो पचास लाख का टारगेट अगर आपको पूरा करना है तो भाई ये तो करना होगा। अगर मान लीजिए इसने बीस परसेंट का रिटर्न्स बना के दे दिया, आपको मान लेते हैं कि भैया आप बहुत लकी हैं, बीस परसेंट रिटर्न्स बना के तो तीन हजार की एस I P आपको करना होगा। आप एस्टिमेटेड अगर बना के चलते हैं तो तीन हजार के एस I P में आपका पचास लाख सत्रह साल में बन जाएगा, यानी पंद्रह साल में भी अगर आप करोगे, पंद्रह साल टारगेट रखिए सर, पंद्रह साल में आपको चार हजार चार सौ यानी साढ़े चार हजार की एस I P आपको करनी होगी और पंद्रह साल में आपका पचास लाख रुपए बन जाएगा।
तो आप ये हिसाब लगाइए, ये हिसाब से आप अगर देखें तो भाई आपका पैसा अलग अलग इंस्टॉलमेंट में आपको टाइम देना होगा सर। अब अगर आप कहते हैं सर और कम करिए, बीस साल कर दीजिए, बीस साल के लिए मैं पैसे इन्वेस्ट करना चाहता हूँ और मुझे मेरा टारगेट सर यही रहेगा। अब बीस साल करेंगे तो डेढ़ हजार रुपये आपको इन्वेस्ट करना होगा। अगर मान लीजिए अठारह परसेंट हम लोग कर देते हैं, अठारह परसेंट का रिटर्न अगर दे रहा है तो अठारह परसेंट में आपको दो हजार इक्कीस सौ का आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। बीस साल में आपका पचास लाख बन जाएगा आराम से, धीरे धीरे करिए, क्या दिक्कत है भाई, कोई समस्या नहीं है, हमको नहीं लगता कोई समस्या है, आराम से। तो अलग अलग लोगों की अलग अलग इन्वेस्टमेंट है, आपको टाइम देना होगा। देखिए बेसिकली यही है कि अगर जब तक आप टाइम नहीं देते हैं तो ये पॉसिबल नहीं है कि आपका अधिक अमाउंट बनेगा। अगर आप कम टाइम दे रहे हो तो एस I P के अमाउंट आपको ज़्यादा करना होगा। आप अगर मार्केट को एस I P कम दे रहे हो तो आपको मार्केट को टाइम ज़्यादा देना होगा। ये वाइस वर्सा है, आपको करना ही होगा। एक चीज़ बढ़ा रहे हो तो एक चीज़ घटेगा, एक चीज़ घटा रहे हो तो एक चीज़ बढ़ेगा, ये वाइस वर्सा चलता है भाई। इसमें एक दिक्कतें हैं और ये तो आपको ही पता है। अब बात करेंगे हम म्यूचुअल फंड्स के बारे में। जो म्यूचुअल फंड्स को हम लोग कैटेगराइज किए हैं, पांच ऐसे म्यूचुअल फंड, कि आप किस रेशियो में इसमें पैसे डाल सकते हैं, क्या है उसमें थोड़ा सा हम लोग डिटेल्स बात करेंगे। Then after उसमें से आप पांच मैंने लिया है, पांच में से आप तीन सेलेक्ट कर सकते हो, चार सेलेक्ट कर सकते हो, पांच भी सेलेक्ट कर सकते हो, ऐसा कोई डाउट नहीं है। पांचों आप सेलेक्ट करिए, आप बेफिक्र होकर सेलेक्ट करिए, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इसको। यहाँ पे मैंने जो पांच फंड लिया है वो है हमारा पहला है H D F C mid cap है, जी एम फ्लेक्सी है, मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप है, कैनरा का स्मॉल कैप है, and then U T I Nifty two hundred momentum thirty fund है। ये पांच मैंने लिया है और मैंने एक स्मॉल कैप का लिया है, दो मिड कैप का फंड लिया है, लार्ज कैप को लिए लिया नहीं है कि because इसमें फ्लेक्सी कैप को शामिल कर लिया मैंने, और एक इंडेक्स फंड को लिया है। अगर आप इनकी आ, देखें ए यू एम को, तो यहाँ पे थोड़ा सा ह्यूज बर्डन आपको एक एच डी एफ सी मिल रहा है, तो एच डी एफ सी की जगह आप मोतीलाल ओसवाल को यूज कर सकते हो चार में। बाकी आपको देखेंगे तो लगभग ये ठीक है। और एक्सपेंस रेशियो सबका अगर देखें तो एक के नीचे आपको दिखने को मिल रहा है, सबका लगभग एक के नीचे दिख रहा है। और शार्प रेशियो देखें तो सबका वन के ऊपर दिख रहा है, यानी कमाल का फंड मैंने पांचों सेलेक्ट किया है, जो कि बार बार चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगा सर। आप अगर इसमें एक बार पैसे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको बार बार पोर्टफोलियो में चेंजेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अल्फा देखेंगे जो कि ये शो करता है कि इसने बेंचमार्क से कितना अधिक रिटर्न्स बना के दिया, तो कमाल का है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और बीटा की बात करें तो सब आ, सही चल रहा है, यहाँ पे मीन सही है और स्टैंडर्ड डेविएशन बीस के नीचे आपको सबको दिख रहा है। तो आप इसमें आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा रिटर्न्स फोकस करें तो देखिए यहाँ पे रिटर्न्स बात करें तो एक साल में कमाल का रिटर्न्स दिए हैं, यहाँ तक कि मोतीलाल ओसवाल तो चौहत्तर परसेंट रिटर्न्स बना के दे दिया है, केनरा बयालीस परसेंट रिटर्न्स बना के दिया, और यहाँ पे देखिए यू टी आई। ओवरऑल बात करें अगर हम लोग यहाँ दस साल के रिटर्न्स पे, तो दस साल में भी ए मिड कैप ने और जी एम फ्लेक्सी कैप ने और मोतीलाल ओसवाल ने, यहाँ तक कि क्योंकि ये सब पुराने फंड नहीं है बहुत ज़्यादा, तो आपको दस साल का रिकॉर्ड्स नहीं मिलेगा, बट यहाँ पे देखेंगे पाँच साल के रिकॉर्ड्स में भी केनरा यहाँ पे चार फंड्स कर देखें तो more than twenty five percent returns बना के दिए, approximately more than thirty percent का एवरेज रिटर्न्स बना के दिए अगर चारों में करते हैं आप तो। तो मैंने तो एटीन परसेंट लिया सर, अब एटीन परसेंट के अकॉर्डिंग मैंने आपको चेक करा के दिया है और ट्वेंटी परसेंट के अकॉर्डिंग चेक करा के दिया, बट यहाँ पे तो मोर देन थर्टी परसेंट के रिटर्न्स बना के दिए। तो आप एस्टिमेट करके अपने अकॉर्डिंग, क्योंकि हम लोग पहले मैं आपको बताऊं कि भैया जो भी हम लोग करते हैं ये सोच के चलिए कि पंद्रह से बीस परसेंट के बीच में रिटर्न्स मिलेगा, ये सोच के ही हमें क्या करना है, पैसे को इन्वेस्ट करना है। अब इसमें मान लीजिए चार फंड लेते हैं और आपको अगर चाहिए दस साल के अंदर आपको पैसे चाहिए, तो आप नॉर्मल है कि स्मॉल कैप के अंदर आप three thousand rupees small cap के अंदर आप कर सकते हैं पैसा, क्योंकि पंद्रह हजार करीब आपको पैसे इन्वेस्ट करने होंगे पर महीने, तो थ्री थाउजेंड यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आप जी एम में यहाँ पे सेवन थाउजेंड के करीब कर सकते हैं, टेन थाउजेंड हो गया यहाँ पे, आ, या इसमें फाइव थाउजेंड करिए, थ्री थाउजेंड में फाइव थाउजेंड कर लीजिए, तो यहाँ पे एट थाउजेंड के करीब हो गया। आ, आप आ, अगर आ, मिड कैप लेते हैं, एक मिड कैप लेते हैं या दोनों में करना चाहते हैं तो आप थ्री थाउजेंड थ्री थाउजेंड कर सकते हैं, आ, या यहाँ पे सिक्स थाउजेंड कर सकते हैं, आप सिक्स थाउजेंड कर लीजिए, नाइन थाउजेंड हो गया, और उसके बाद यहाँ पे three thousand one mid cap में कर लीजिए एंड थ्री थाउजेंड वन दूसरे मिड कैप में या यहाँ पे कर लीजिए। तो इस तरीके से आप अपने पोर्टफोलियो को कर सकते हैं। अब ये तो मैंने क्या बताया भाई, ये तो मैंने बताया कि आप अगर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का आपके पास अगर बजट है, fifty thousand rupees S I P करना चाहते हैं, लेकिन अगर कम करना चाहते हैं तो इसी रेशियो में आप कम दीजिए। आप यहाँ छह हजार की जगह तीन हजार कर लीजिए, डेढ़ हजार कर लीजिए, यहाँ पे यहाँ तीन हजार की जगह डेढ़ हजार कर लीजिए, आधे कर लीजिए। अगर उससे भी कम करना है तो भाई उससे भी कम करके पोर्टफोलियो को आप उसके अकॉर्डिंग क्या करिए, डाइवर्सिफाई कर लीजिए और कम कर लीजिए। तो ओवरऑल मेरा जो है कि भाई आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं करिए। ये पांच फंड जबरदस्त फंड है सर, आ, इसमें बार बार चेंज करने की जरूरत नहीं होगी, आप अपने कैपेबिलिटी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगा जरूर कमेंट करिएगा, और लाइक सब्सक्राइब शेयर तो मैं ऑलरेडी बोलता रहता हूँ, तो कर लीजिएगा, पैसे तो लगते नहीं है। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।